Power Education Point channel में आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी का जीवन परिचय एवं साहित्यिक परिचय एवं इनके रचनाएं। तो सरल शब्दों में हम लोग कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी का जीवन परिचय देखेंगे और इनका साहित्यिक परिचय। तो ध्यान से देखिएगा पूरा वीडियो, अंत तक वीडियो देखिएगा जिससे आपको समझ में आए। और इसकी पीडीएफ हमारे Telegram channel Power Education Point पर दी गई है, तो आप पीडीएफ डाउनलोड करके एक बार अपने से पढ़ के और उसको लिखिएगा ज़रूर, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया टेलीग्राम का, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का पहले जीवन परिचय लिखना है, तो जीवन परिचय ध्यान से देखिएगा। तो जीवन परिचय है कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का जन्म 1906 ईस्वी में देवबंद सहारनपुर के एक साधारण ब्राह्मण परिवार में हुआ था, ठीक है। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का जन्म 1906 में देवबंद सहारनपुर के एक साधारण ब्राह्मण के परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित रमादत्त मिश्र था। इनके पिता का नाम पंडित रमादत्त मिश्र था। वे कर्मकांडी ब्राह्मण थे। वे क्या थे? कर्मकांडी ब्राह्मण थे। उनके पिता क्या थे? कर्मकांडी ब्राह्मण थे। प्रभाकर जी की आरंभिक शिक्षा ठीक प्रकार से नहीं हो पाई क्योंकि इनके घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, ठीक है। प्रभाकर जी की आरंभिक शिक्षा ठीक नहीं हो पाई थी, किस लिए? क्योंकि इनके घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, ठीक है। इन्होंने स्वाध्याय से ही हिंदी, संस्कृत तथा अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया। प्रभाकर जी ने क्या किया? इन्होंने स्वाध्याय जैसे अपने स्वयं से हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया तथा कुछ समय तक खुर्जा की संस्कृत पाठशाला में शिक्षा प्राप्त की। हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी भाषाओं का स्व अध्ययन किया और उसके बाद खुर्जा की संस्कृत की पाठशाला शिक्षा प्राप्त की, ठीक है। संस्कृत की पाठशाला में शिक्षा प्राप्त की। वहाँ पर राष्ट्रीय नेता आसफ अली का व्याख्यान सुनकर ये इतने अधिक प्रभावित प्रभावित हुए कि परीक्षा बीच में ही छोड़कर राष्ट्रीय आंदोलन में कूद पड़े। तत्पश्चात इन्होंने अपना शेष जीवन राष्ट्र सेवा के लिए अर्पित कर दिया। भारत के स्वतंत्र होने के बाद इन्होंने स्वयं को पत्रकारिता में लगा दिया। लेखन के अतिरिक्त अपने व्यक्तित्व, स्नेह और समर्प संपर्क से भी इन्होंने अनेक नए लेखकों का प्रेरित किया और प्रोत्साहित किया। 9 मई उन्नीस सौ पंचानवे को इस महान साहित्यकार का निधन हो गया। प्रभाकर जी का साहित्यिक परिचय कैसे लिखना है तो ध्यान से देखिए। साहित्यिक परिचय हिंदी के श्रेष्ठ रेखाचित्रकारों, संस्मरणकारों और निबंधकारों में प्रभाकर जी का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। इनकी रचनाओं का कलागत आत्मपरकता, चित्रात्मकता और संस्मरणात्मकता को प्रमुखता प्राप्त हुई है। तो ये इनका साहित्यिक परिचय है। नेक्स्ट पैराग्राफ में आप इसको लिख लीजिएगा। और थोड़ा सा अच्छा लगने के लिए स्वतंत्रता आंदोलन के दिनों ने इन्होंने स्वतंत्रता सेनानियों के अनेक मार्मिक संस्मरण लिखे। इस प्रकार संस्मरण, रिपोर्ताज और पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रभाकर जी की सेवाएं चिरमय स्मरणीय चिरस्मरणीय है। Kanhaiyalal Mishra Prabhakar की रचनाएं क्या क्या थी, इसको ध्यान से देखिएगा। तो रेखा चित्र में इनकी नई पीढ़ी के विचार, जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, भूले बिसरे चेहरे, ठीक है। लघु कथा में इनका आकाश के तारे, धरती के फूल, संस्मरण में इनके दीप जले शंख बजे। और चौथे में आप लिख लीजिएगा ललित निबंध से क्षण बोले कण मुस्कुराए, बाजे पायलियाँ के घुंघरू। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ध्यान से इसको एक बार पढ़िएगा और लिखने की कोशिश करिएगा, जिससे कि आपकी तैयारी एकदम ज़बरदस्त हो। तो धन्यवाद, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं।